हेलो एवरिवन वेलकम टू स्टेड़ विट स्मार्डेस आसा करता हूं कि आप जहां भी होंगे सॉस्टन सुरक्षित होंगी दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं मौरेवन्स के वारे में मौरेवन्स से समन्दिज आपके जितने भी इंपॉर्टन को से पूछे आते हैं जो भ ऐसे को आने वाले वीडियो को अपडेट्स का मिलती रहेगी चली स्टार्ट करते हैं देखते हैं कि मझत समराज में मौरेवन्स का सासन जो छे राजा थे वहां पर सासन करते ते तो नंदाबंस कि सासन को नो हम किस्षभार कि फिद्वरा का도 मौरेवन्स को मंद में जानकारी हमें कहां से मिलती है तो दोस्तों साहित हैं जो कि फिरात था तो सबसे पहले बात करते हैं मौरवण से मौरवं से यह हमारे मौरवन से आर्थ सास्त्र पूराड मुद्रा मंजरी और जैनगर्ण की जानकारी अप्राप्थ होती है ठीक है इसके बाद बात करेंगे हम विदेशी विर्वन के बारे में और उसके बाद हम देखेंगे पुराता त्विक साक्षे देखेंगे दोस्तों कुछ से जो आपके इंपॉर्णन को सन उनको देख लेते हैं जैसे आपको जो फर्स्ट को सने कि मुद्रार अक्षस के रचाईता कौन है तो यह आपको सरत के रचाईता कौन है तो यहां पर इसको जो अशमी int enough की जानकारी मिलती है जो कि आपका च्छेमंद के दोरा लीखित है दोस्तों नेक्स आपके में से किस जैन ग्रंत में मौर्वन्स का विवरण मिलता है तो यहां पर आपका जो जानकारी मिलती है जो की एक जैन प्राप्त होती है तो दोस्तों कुछ important question जो कि आपके विदेश्टी विवरोन समद्धित उनको देखते हैं अपको पहला question देखते हैं यूनानी विद्वानों ने चंद्रगुप्त मौरे को क्या कहा है दोस्तों नेक्स्ट कोशन आपका है कि चंद्रगुपत मौरे के दरवार में सेल्यूकस निकलेटर का राजदूत कौन था यहाँ पर इसका जो correct answer है option नमर आपका ए है जो कि यह मेगस्थनीज है इसने ही आपका इंडिका नाम पुस्तक लिखे जिसमें मौर वंस के वारे में जानकारी हमें प्राप्त होती है नेक्स बात करते हैं दोस्तों नेक्स आपका है कि चाणक के को की बात करते हैं दोस्तों की साक्ष की बात करें तो जो पूराप्त दोस्तों की अधिक आधिक अभिलीट है जो कि दोस्तों आपके चालिस से अधिक प्राप्त हुए हैं और इसके बाद आज़ी हम किसकी बात करें दोस्तों जो आपका है रूद्र दामन का जून अगल का अभिलेक है वहां सभी मौर इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है तो दोस्तों हम जो कुछ पुरा था तो एक साक् गुटत मोर की माता का नाम क्या था तो जो करेक्ट गुटत मौर की माता का नाम क्या था ग्टत आँप्स के घता है तो याद रखे गा आंगे बाद करते यहाँ पर आपको जो सूधी बताते हैं जो आपके हैं खाट रहे हैं ठीक है तोत नेच्च बात बात करते हैं दोस्तों मोर्करना कर रहा हैं य हम इन सब सेrank्जाम में पूछ हे जाते हैं तो इन से ज्दे उड़ों कुछ important morgen सरे नहीं मारे में उसके बाद हम उन sich कंग अंविया अनीर सा सब्सक्राइए दोस्तों जो आपका फर्स्ट कोर्शन दिया गए चंद्रगुप्त मौर में कि चंद्रगुप्त मौर का सासन कब से कब तक रहा है तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों आपका जो ए दिया गए 322 इसा पूर्व से 298 इसा पूर्व तक चंद्रगुप्त मौर का सासन रहा है दोस्तों चंद्रगुप्त मौर के वारे में जो आपके विद्वार हुनका एक मत नहीं है कुछ विद्वार ने इन्हें सूद्र बताया और कुछ ने इन्हें छत्री बताया है जैसा कि मैंने आभी आपको बताया था नेक्ट बात करते हैं दोस्तों नेक्ट आपका है कि चंद्गुप्त मौर किस धर्म का मताव नहीं आई था यान कि किस धर्म को फॉलो करते थे तो इसका जो correct answer दोस्तों आपका ए है जो कि यह जैन धर्म ठीक है तो याद रखेगा नेक्ट आपका है कि दोस्तों जो आपका है कि चंद्गुप्त मौर ने किन से जैन धर्म की सिक्षा ली थी तो इसका जो correct answer है option मेर आपका जो C दिया गया भद्र बाहू दोस्तों जो आपका भद्र बाहू सब्सक्राइब करना हैं जो जो आपका जैन धर्म सब्सक्राइब करना है जो है sindicam बैठता है और उससे जुड़ है कुछ इमपौरर्ण कोसें जो करने हैं चलीं करते हैं दोस्तों जो आपको फर्स्ट कुर्शन यह आपर है कि जूनागाड अभिले किस लिपी में लिखा गया है तिसका जो गुप्त मौर को सेल्यूकस के मध्य यूद्ध हैं कब हुआ था चंद्गुप्त मौर और आपको जो सेल्यूकस निकेटर था इसके बीच जो आपको 2017 चंद्गुप्त मौर की विजय हुई और दोनों के मध्य संधी हुई थी और इस संधी में इसें लुकस ने अपनी जो पुत्री है है लेना का विवाद चंद्रगुप्त मौरिस से कर दिया था जो जब कर दिया था है जो पुत्र हुआ है उसका नाम जस्टिन रहा है ठीक है तो याद रहेगा नेक्ट बात करते हैं में दोस्तों नेक्स्ट ऐब कहा है कि बिंदुसार अब हम बात करते हैं मुअन्स को तक रहा है डिसका जो करेंच्ट आपस्ट कि बिंदुसार को किस नाम से जाना जाता था जो correction answer दोस्तों angith घात तुम अमित्र घात का अर्थ क्या होता है तो सथरू बिमासक होता है ठीक है तो याद रखें इनका जो नाम में पूछा जाता है निक्श्थ आपका है कि बिंदुसार को जैन कraph problem में क्या कहा गया है जो करेक्ट टांसर ऑप्सन नमर सी है जो कि सीन सेन कहा गया है दोस्तों बिंदुसार को जैन गरंथों में सीन सेन कहा गया है नेक्ट बात करते हैं बिंदुसार के दरवार में कौन सा बिदेशी राजदूत आया था तो दोस्तों इसका जो करेक्ट टांसर सारो के दरवार में किन राजदूत को भीजा था कि आपको जो ऑ अपको आपको यह आ डाइनोसियस यहाँ पर आपको जो सक्ष के साथ सकते टॉलमी higher उन्होंने भेजा था नेक्स बात करते हैं कि बिंदुसार के दर्वार में प्रधान मंत्री कौन थे जो करेक्ट आंसर दोस्तों चानक कि रहा है उसके बाद दूस्तों जो है दूसरे प्रधान मंत्री निक्त हुए थे दोस्तों नेक्स बात करते हैं दोस्तों नेक्स आपका है कि मौर प्रशासन में बन विवाग के प्रधान को क्या कहा गया है दोस्तों नेक्स बात करते हैं दोस्तों नेक्स आपका है कि बिंदुसार ने सीरिया के राजा एंटियोकस से किन चीजों की मांग की थी दोस्तों सूखे अंजीर दार्सनिक और आपका जो मदीरा है यह बिंदुसार ने सीरिया के राजा एंटियोकस से मांगी थी तो दोस्तों इन में से जो आपका सूखे अंजीर आपका जो मदीरा है वह आपका भेजी गई थी लेकिन जो आपके दार्सनिक है दोस्तों उसके लिए यह कहा गया था कि यहां पर हमारे देश में जो है दार्सनिक का विक्रन नहीं किया जाता है तो दोस्तो इसका जो आपका correct answer option number D है next question देखते है दोस्तो next question आपका है कि बिंदुसार किस संप्रदाय का अन्याई था तो इसका जो correct answer option number C है जो कि आजीवक संप्रदाय बिंदुसार दोस्तो जो आपका है वह आजीवक संप्रदाय का अन्याई रहा है और वहीं जो आपका चंद्रगुप्त मौर रहे था दोस्तो वह आपका जैन धर्म से समन दिये था नेक्ट बात करते हैं दोस्तो नेक्ट आप में बात करते हैं समराट असोग के वारे में दोस्तो समराट असोग बिंदुसार के पूत्र थे असोग का राजजविसेग 279 इसापूर्व में किया गया था इससे पहले समराट असोग दोस्तों ओजयन के राजपाल थे दोस्तों इनके जो पिता जी थे बिंदुसार का जो टाइम पेट रहा है वह आपको 298 इसापूर्व से 273 इसापूर्व तक रहा है लेकिन इन्होंने जो राजपिसेग हुआ है वह आपको चार वर्स बाद हुआ था 279 इसापूर्व में दोस्तों चार वर्स इनकों को अपने भाईयों में ही युद्ध करने में जो है वह टाइम बैतीत हो गया था उसके बाद उन्होंने जो है राजपिसे करवाया था ठीक है तो याद रखेगा दोस्तों इनसे जोड़े कुछ important question देख लेते हैं दोस्तों आपको जो first question दिया गया है कि समराट असोक को अभिलेखों में किस नाम की उपाधित दी गई है तो इसका जो correct answer option नमर आपका जो C है दोस्तो देवनाम प्री समराट असोक को देवनाम प्री के नाम से भी जाना ज दोस्तों पुराणों में समराट असोक को असोक वर्धन के नाम से जाना जाता है ठीक है next देखते हैं दोस्तों next question आपका है कि दीप वन्स में समराट असोक को किस नाम से जाना गया है तो इसका जो correct answer दोस्तों option नमर आपका जो A है करमोली दीप वन्स में जो करमोली नाम से समराट असोक को जाना जाता है next देखते हैं दोस्तों next आपका है कि समराट असोक के अभिलेखो को सर प्रथम का पढ़ा गया था तो इसका जो correct answer है option वर को जो C दिया गया है 1837 ISV में दोस्तों 1837 ISV में सबसे पहले James Principe ने इनको पढ़ा थ ठीक है दोस्तों सबसे पहले 1750 में असोक के अभिलेखो का पता लगाया गया था और उसके बाद दोस्तों 1837 में को पढ़ा गया है James Principe के दोरा next देखते हैं दोस्तों next आपका कि समराट असोक ने कलिंग पर आक्रमण कब किया था तो इसका जो correct answer 261 ISV में किया गया था जो क समराट असोक के दोरा कलिंग पर आक्रमण next देखते हैं दोस्तों next आपका कि समराट असोक के समय कलिंग की राजधानी क्या थी तो इसका जो correct answer आपका है option में आपका जो A है तोसली दोस्तों समराट असोक ने जिब आक्रमण किया था उस समय पर कलिंग के राजधानी तोसल कर दिया था और दोस्तों नाउने जो है बौत धर्म में सिख चली थी ने बात करते हैं मिधंस दोस्तों ने स्ट अपकर कि राज तरंगरी के रचाईता कौन रहे हैं तो इसका जो correct answer दोस्तो option नमर आपको जो है B है जो कि कल्राण रास्त रंगडी से पता चलता है कि दोस्तो असोग जो है वह आपका पहले सैव धर्म का अनुयाई रहे हैं ठीक है तो याद रिखेगा next question देखते हैं दोस्तो next question आपका है कि किन्होंने समराण असोग को बहुत धर्म की सिक्षा दी थी तो इसका जो correct answer दोस्तो option वह आपका जो है B है उपगुप्त दोस्तो उपगुप्त बहुत विख्चूर थे जिरोंने बहुत धर्म की सिक्षा दी थी किसको समराण असोग को दोस्तो ऑप्सन वरा को जो B है धम कहा गया है दोस्तो इन्होंने इन्हें असोक के धम के नाम से भी जाना जाता है ठीक है जो नियम उन्होंने बताय थो उनको नेट्श बात करते हैं दोस्तो नेट्श कुशन आपका जो है कि वे अभिलेग जो गुफाओं पर उतकीन है वे क्या कहलाते हैं तो इसका जो करेक्ट आपका जो है ए है गुहा लेग कहा जाता है उनको सिला लेग का प्रेशलेंस सवर प्रत्रम समराट असोक नहीं किया था दोस्तो तो याद रखेगा नेट्श बात करते हैं दोस्तो नेट्श कुशन आपका है कि समराट असोक के किस अभिलेग का बिसा प्रसासनिक ना होकर आर्थिक था तो इसका जो correct answer दोस्तो आपको जो B दिया गया है रूम ने देई अभिलेग यहाँ पर जो इसका B साय तो दोस्तो आपका प्रसासनिंग नहीं वलकि जो है आर्थिक रहा है तो याद रिखेगा next बात करते हैं दोस्तो दोस्तो next आपका है कि सम्राट असोक की म्रत्यू कब हुई थी तो इसका जो correct answer दोस्तो option नमर आपको जो दिया गए D है 232 इसापूर में सम्राट असोक की म्रत्यू हुई है next question देखते हैं दोस्तो next question आपका है कि more once का अंतियम सासक कौन रहा है दोस्तो इससे ज़्यादा question नहीं पूछ आते है बस आपका नाम पूछ आता है कि more once का अंतियम सासक कौन था दोस्तो जो correct answer दोस्तो option नमर आपको जो B दिया गए ब्रहदरत रहा है अंतियम सासक रहा है ठीक है दोस्तो ब्रहदरत की हत्या एक सो पचासी ईसापूर में सेनपती पुस्मित्र सूंग ने कर दी थी ठीक है तो दोस्तो यहाँ पर more once समाप्त हो जाता है तो दोस्तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा दोस्तो अगर आपको वीडियो हेलफुल लगा है तो प्रीज वीडियो को लाइक और सेर करना बिल्कुल न भूलेगा मिलते हैं कुछ नेक्स वीडियो में कुछ important concept को लेकर के जिससे आपकी तयारी जोकी और strong हो सके तब तक के लिए धन्यवाद जैहिंज जै भारत